चलिए पहली ओर की जिम्मेदारी जवाबदारी महममद अपने कांदों पर लेते हुए चलिए मैच और उनने जा रहा है सलामी बल्ले बाजी की जोड़ी विक्टो के बीच में नजर आती हुई एक तरफ इब्राहीम और महताब इस तरीकी की जोड़ी विक्टो के बीच में नजर आती हुई स्ट्राइक पर है इस वक्त महताब नौन स्ट्राइक हैं पर है इब्राहीम गेनबाजी का जिम्मा समाला है गेनबाज महममद ने इस टीम के ओनर है चलिए अंपायर का डिसेजन आता हुआ लेट्स प्लेज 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 स्टार्ट अ मैच वेरी फर्सट बॉल सामना करने के लिए सज्जे होते वे तयार होते हुए बल्लेबाज महताब सामना करेंगे महममद की वेरी फर्सट बॉल का पहली गेन दी इस ब्लाक हॉल में डाली गेन थी अपनी विक्टो को बचाया महताब ने रिक्स से वारा रन लेनी की चाहत मन में बिल्कुल नहीं थी और गेंद रही इस वक्त जरू डॉट के रूप में इस वाइट के साथ हुई है शुरुआ नेक्स बॉल हलक्या तुर्से खेला गया स्ट्रोक सिंगल रन के साथ रस्ट्राइक को रोटेट किया है नेक्स मैच नशेमन वारियर्स एंड यूडीपी इस बार बढ़िया हीट करने की कोशिश बिल्कुल फुल टॉस बना कर खेला था गेंद को डीप लोग ओफ रीजन पे लेकिन गेंद बहुत ही बढ़िया तरीके से फेल्ड की गई कोई रन नहीं इस बार स्ट्रेट ड्राइब करने की कोशिश सिंगल रन की चाहत मन में नहीं थी गेंद रही इस वक्त डॉट के रूप में बैक टू बैक गेंदे डॉट कर रहे हैं यहाँ पर मलेबाज इबराहीम जोके टीम आइकॉन है स्टार खिलारी है इबराहीम एक बहतरीन खिलारी के रूप में इनकी पहचान इस बार विकिट करने की कोशिश को उपसूरत कैच हवा में लेराते हुए इस कैच को लपका विकिट का हुआ है पतंग लगता हुआ पहला जटका बैटिंग यूनिट टीम को अपनी टीम की ओर से वन टाउन एक बहतरीन गेन गेन बाजी का नमूणा इन्होंने पेश किया एक बहतरीन गेन बाजी का स्कूर दोडन एक विकिट के नुकसान के बाद नए गेन बाज आए हैं इस वक्त गेन बाजी की जिम्मेदारी समाल ने अरफात फुल टॉस बना कर खेलने की कोशिश और यहां पर गलती कर बैठे विकेट का बतंग होता हुआ कूपसूरत कैच लगता हुआ एक और बड़ा वाला जटका स्कोर बोर्ट पर स्कोर इस वक्त स्पार्टन टीम्स का नज़र आता हुआ महस्दोरन वह सीम ओन स्ट्राइक विकेट करने की कोशिश यहां पर एक रन के लिए निकले है और भैतरी अंदाज में एक रन कंप्लिक्ट किया सिंगल के साथ स्ट्राइक को रूट इट किया है काफी समय के बाद रनू की रन संक्या में तोड़ी सी बड़त होती हुई इस बार विकेट करने की कोशिश लेकिन कलती कर बैटे शहजान खूपसूरत कैच विकेट का बतां होता हुआ तीन रन तीन विकेट स्पार्टन्स तीन विकेट कवा चुके हैं अगर इस ओवर में एक और विकेट लेते हैं तो आरीब भाई की तरब से 500 रुपे प्राइज मनी गिन बास के लिए 500 रुपीज अरीब भाई की तरब से नेक्स बॉल लिखा तैयार इस बार बैटरी इन डिलिवरी नो डाउट गेंद रही डॉट के रूपे अगली गेंद इस बार और यह खूबसूरत कैट 500 रुपे की प्राइज मनी आरीब भाई की तरफ से गेंद बास के लिए बिल्कुल आरीब इराकी साथ की तरफ से यह प्राइज मनी है 500 रुपीज बिल्कुल हम तक के पॉस्सी हुई अर्फात इस बार फ्लिक किया है सिंगल रन लिया है जरूर एक रन कंप्रीट किया है एक रन से ज़्यादा कुछ नहीं और क्यों ही है समाप्ती दो और की समाप्ती के बाद स्कोर बोर्ट पर स्कोर दर्शाता हुआ चार रन चार विकेट के नुकसान के बाद हाशिम गेन बाजी की कमान पर इस वक्त नजर आते हुए जिनने प्यार से वाचा कहा जाता है बड़ा हिट लगाने की जरूर कोशिश की थी लेकिन रडार में गेन नहीं आई गेन रही डॉट के रूप में जफर स्ट्राइक पर है और इस बार देखिए जोरदार अपील की गई है चेंज और पेस गेन किया था गेन में तोड़ी सी गती थोड़ी सी कम की थी अपील की है जरूर बिलाल ने लेकिन अमपायर जावेत पर कोई खासा असर नहीं गेन रही डॉट के रूप में नेक्स बॉल इस बार एज लगा है कीपर की खराब फेल्डिंग खराब त्रो और जहां पर सिंगल नहीं था वहाँ पर और यहाँ पर देखते हैं क्या दुर गटना गटी है यस बिलाल ने डाइरेक हीट करने की कोशिश की थी और देखे किस अंदाज में बिल्कुल महिंदर सिंग धुनी स्टाइल में यहाँ पर हीट किया विकिट का बता हुआ सफलता हाथ लगी है लगबग पाचवा आवेश दिशा से काफी ज्यादा बाहर अमपायर ने इस गेइन को वाइड जरूर दिया है इस वाइड के साथ रणों की रण संक्या है पांच रण पांच विकिट पांच विकिटे जा चुके हैं पांच रण मनाने के लिए इस बार देखे मौका था फिर से एक बार गलती करते हुए कीपर बिलाल खराब कीपिंग का प्रदर्शन नेक्स्ट बॉल लेकर तयार हुते विफिर से एक बार अपने बॉलिंग मार्क पर वाचा और दिस ये गेन दिशा से काफी ज्यादा बाहर रही अमपायर का इशारा यस वाइड बॉल रनू की रण संक्या में इस बार बिगिट करने की कोशिश ये गेन जाती हुई लॉग ओन शेत्र में सिंगल रन सिंगल से जादा कुछ नहीं अब जिम्मेदारी जो टीम ओनर हैं उनके उपर ही नज़र आती हुई जफर थोड़ी से मिस्विल्डिंग एक रन चहल कदमी करते वे पूरा किया है अब जाकर स्कोर थोड़ा सा आगे बरता हुआ तीन ओवर की समाप्ति के बाद आट रन पाच विक्टो के नुकसान के बाद महज आट रन पाच विक्ट नाम है टीम स्पार्टन्स और बिल्कुल स्पार्टन्स याने योध्धा एक्सेनिक यहाँ पर पाच योध्धा शहीद हो चुके हैं याने विक्ट गिर चुकी है चलिए फिलिंग उने टीम मुहमद हड़न नहीं करना है टाइम विस्टी करना ह चर्चा नहीं करना है चर्चा में समय ज़्यादा खर्चा होता है लास्ट और फाइनल कॉल पहले से आपके पास अल्रीडी डिसाइड़ चार बॉलर होते हैं माइन में सेट करकर वोही चार बॉलर हो का इस्तमाल कैप्टन को करना होता है नहीं गेन बाज आए हैं मोहीन मोहीन के हाथों में गेन थमाई गई है मौहमद टाइम वेस्टी करना है बहुत मैचस है अज लगबग 14 से 15 मैचस हैं और अब चलता हुआ यह दूसरा मुकाबला इस बार यह गेन आउट अफ स्टम वाइड बॉल का इशारा अंपायर की तरफ से आता हुआ रनों में थोड़ी सी बड़त स्कोर जा पहुचा है नौ रन इस बार बेगेट करने की कोशिश सिंगल रन कंप्लीट किया है एक रन से ज़्यादा कुछ नहीं जैसे मौका मिला है फिर से एक बार आवेश को सब की निगाएं आवेश पर अगर जग कमिटी के एक मेंबर भी है और यहाँ पर देखिए दीशा से काफी ज़्यादा बाहर गिनको कर बैठे वाइड बॉल और फिर से एक बार आवेश सामना करने के लिए तैयार होते हुए इस बार आवेश ने जर दिया है बड़ा हिट आउट अब दपार्क छेर रन क्या बाद है बिग हिट बिल्कुल जिस तरीके का नाम आवेश उस तरीके का काम करते हुए स्कोर दो अकड़ों में कनवर्ड होता हुआ 17 रन इस बार आउव साइड में केला था टैप किया था स्ट्रोक को सिंगल से जादा कुछ नहीं इस एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ जा पहुचा है 18 रनों पर 5 विक्टो के नुकसान के बाद गेंदे बची हैं हिससे में इस वक्त 3 यस देके दोनों में से कोई भी एक सिक्स जड़ता है दोनों बैट्समेन तो उनके लिए प्राइज मनी है साजीद भाई की तरफ से 500 रूपीज इस टूर्णामेंट के जो करता दरता है इस टूर्णामेंट के जो आयोजक हैं स्पॉंसर्स हैं उनकी तरफ से ये प्राइज मनी आती भी हमारे हजी साजीद अंसारी साभ एक्स कॉर्परेटर उनकी जानिब से ये प्राइज मनी नेक्स बॉल और यहाँ पर मौका बना था लेकिन कैच हुआ है ड्रॉप सिंगल रन एक रन से जादा कुछ नजर नहीं आता हुआ अवेश के लिए एक बॉल बची है अगर इस बॉल पे 6 जड़ा तो 500 रुपे साजी दन्सारी साप की तरव से एक बड़ा हिट टीम का स्कोर भी एक लिवल पर पहुँच जाएगा एक बड़ा हिट और 500 भी मिलेंगे देखते हैं लास्ट बॉल पेर किस प्रकार का स्टोक जड़ते है आवेश इस बार कोशिश तो की थी लेकिन ऑफसाइड में केलाय स्टोक को और यहां पर एक रन कम्प्लीट किया रन आउट के रूप में विकेट गिरा ओवर की हुई है समापती यह सप्राइज बनी जिनके लिए रखी गई थी मैं आरीब भाई आरीब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आरीब भाई आईए आपके शूबातों से प्राइज दे स्कोर है 20 रन टार्गेट 21 रन होगा अरीब भाई के तरफ से प्राइज बनी है झालेव अर幾 उनिक बनी बनी ऱर्मापके खुआ औरीब भाई आरीब बनी करूंगा आरीब वैर वी देस्टा हुआराण प्राइज झाल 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 चलिए प्लीज मैच को अन करना है टार्गेट है बीसरन झाल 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 महमद अपने टीम की ओर से लेकर आए हैं पहला ओर बिलाल स्ट्राइक पर हैं नॉन स्ट्राइक हैंड पर हैं महमद इस तरीके की सलामी बल्ले बाजी की चोड़ी विक्टो के बीच में नजर आती हुई टार्गेट 20 वर्ट रन वेरी फर्स बॉल वेरी फर्स बॉल अंपायर डिसिजन वाइड बॉल account ओपन हुआ है इस बार में इस timing Senhor है एक रन के लिए निकले हैं जरूर एक क्रॉपन कंप्लीट이ा McMahon versus बड़ा हीट लगाने की जरूर कोशिश की थी सिंगल रन कंप्लीट किया है एक रन के साथ स्ट्राइक को रोटेट किया यहाँ पर मोहम्मद ने बिलाल लए शिंगल रन के लिए निकले एक रन यहाँ पर देखिए मोहम्मद के इनिंग की समाती स्कोर बूट पर स्कोर इस वक्त दर्शाता हुआ तीन रन दू विक्टो के नुक्सान के बाद टारगेट रखा गया 21 रन इस मैच को अगर जीतना है तो 21 रन बनाने होंगे जरूरी मोहम्मद आउट हो चुके हैं लेकिन गेन बाज मोहम्मद बहुत ही अच्छी गेन बाजी कर रहे थे लेकिन दिशा से इस वार बाहर की तरफ गेन को कर बैठे अंपायर का डिसिजन आता हुआ वाइड बॉल रनू की रन संक्या में तोड़ी सी बड़त होती भी इस बार फ कॉर्नर स्टोन्स आउट होते वे यस यहां पर कुछ डिसिजन आंपायर की जानीब से होगा पहुचेगा क्या बाद है यहां पर शारुक को मिलता हुआ जीवन दान बॉल फूट गया था टैट बॉल क्या बॉल झाल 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 शारुक को जीवन दान मिला है अब देखना ये होगा कि शारुक कितने रन जोड़ पाते हैं जीवन दान के बाद इस बार दीशा से काफी जादा बाहर वाइड बॉल का इशारा अमपाइर की तरस से आता हुआ बैक फूट पर जाकर कट किया है सिंगल रन के लिए निकलें एक रन कम्प्लीट डूसर रन के लिए निकलें और यहाँ पर तेज कदमों के साथ दो रन पूरे किये फर्स्ट एक्शन कम्प्लीट किया है मुहम्मद ने इस बार यह अच्छी गिन गिन रही डॉट के रूप में ओवर की हुई है समाप्ती एक ओवर की समाप्ती के बाद रन की रन संक्या दर्शाती हुई साथ रन दो विक्टो के नुक्सान के बाद साथ रन हुए है चौदा रन की जरूरत इस मैच को दितने के लिए अठरा चौदा इस बार फ्लिक किया था हलक्या तो से सिंगल रन के लिए निकले हैं एक रन कम्प्लीट हुआ स्कोर आट रन नक्स बॉल ते ये दिशा से काफी ज़्यादा बाहर रही अमपायर ने जरूर वाइड बॉल का इशारा दिया है इस बार फ्लिक्ट करने की कोशिश अच्छी फिलिंग सिंगल रन एक रन से ज़्यादा कुछ नहीं नक्स बॉल चिकी सिंगल किया था जरूर बला हिट लगाने की कोशिश शैजान इनको फिल्ड करते वे नजरा है सिंगल एक रन से ज़्यादा कुछ नहीं इस बार खेला है रिवर्स स्टोक सिंगल मिलेगा स्विच किया था गेंदे हो चुकी है अब तलक के पांच स्कोर 13 रन जीत के लिए 11 रन की जरूरत इस बार बैक फूट पर जाकर कट किया सिंगल रन निकला है जरूर एक रन एक रन से ज़्यादा कुछ नहीं एक एक करकर मैच में पकड़ बनाने की कोशिश इस वक्त जारी है हमारे बीच जनाब हाजी अब्दुलमजीद सहाब यहां तश्रीफ ला चुके हैं M.I.M. के नेता हैं उनका हम तहे दिल से इस्तक्बाल करते हैं अंसारी प्रीमेर लीग सीजन टू में आपका तहे दिल से इस्तक्बाल है वेलकम है स्वागत है नेक्स बॉल फ्रेंट फूट पर निकल कर बिगट आउट अप दे पार्क छेर रन क्या बात है शारूक बिगट इस छे के साथ रनू की रन संक्या में थोड़ी सी बड़त होती हुई स्कोर आगे बड़ता हुआ एक रन के साथ स्कोर इक्वल होता हुआ जीत के लिए 21 था हम चेक कर रहे थे कि आप लोग मैच में है या नहीं आईए चलिए यस वेल प्लेट गाईज वेल डन वेल प्लेट